तो ये है मेरे घर का नीम का पौधा जो अभी बहुत ज़्यादा छोटा है, लेकिन इसे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी मेरे लिए हो गया था, क्योंकि इसी से तो मैं आपको बताऊंगी कि आप इन घर की ही चीज़ों से अपने स्किन को किस तरीके से शीशे की तरह चमका सकते हो, काले दाग धब्बों को हमेशा के लिए मिटा सकते हो। तो वीडियो को पूरा देखना। नीम की पत्तियाँ मैंने तोड़ ली।
हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे, ठीक होंगे। क्या ऐसा हो सकता है कि जब हमको प्यास लगे उसी समय पे कुआं खोदो और कुआं खोदने के बाद पानी निकालो और पी लो? क्या ये संभव है? नहीं, ये बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि कुआं बातों से नहीं खोदा जाता, उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इसी प्रकार से अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी निखार नहीं है, आपके चेहरे की जो चमक है वो खो चुकी है, आपके चेहरे पे एक्ने की, pimples की, दानों की बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई है और आप इस भीड़ को ख़त्म करना चाहते हो।
तो 8 से 10 नीम की पत्तियां तोड़ के मैंने एक बॉल के अंदर और अच्छे से साफ धो के रख ली है। अब मैंने यहाँ पे लिया है aloevera. Aloevera की मैंने एक पूरी लीफ ले ली है। लेने के बाद क्योंकि इसे मैं स्टोर करने वाली हूँ पूरे एक हफ्ते के लिए, एक हफ्ते तक आप इस पैक को फ्रिज में रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उसी तरीके से आपको इसे यूज़ करना है। aloevera की लीफ को मैंने अच्छे से धो के इसे मैंने इस तरीके से कट कर लिया। आप चाहो तो इसका छिलका भी हटा सकते हो। अब आपको आगे बढ़ना है। अब आपको जाना है तीसरे पौधे की साइड। तो ये है Tulsi माँ। तो Tulsi माँ की मैं कम से कम 8 से 10 पत्तियाँ ले लूँगी और जितना आपने Tulsi के पत्ते लिए हैं उतना ही आपको, उतने ही पत्ते मतलब आपको लेने हैं नीम के, और aloevera आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो इसकी जो नीचे की साइड में चौड़ी चौड़ी जो बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती हैं उनको मैंने बेटे के हाथ से तोड़वाया है, क्योंकि मैं नहाई नहीं हूँ इसलिए ये वीडियो शूट करने से पहले। तो पत्तियों को मैंने क्या किया, 8 से 10 पत्तियाँ लेके और इनको मैंने अच्छे से साफ़ पानी में धो लिया। इनको धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनसे हमें एक्ने, पिंपल और jhaiyonkailaaj करना है। अगर इनके अंदर धूल मिट्टी रहेगी तो हमारी ये प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ सकती है, तो इसलिए धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हर चीज़ को आप पहले धोया करें अच्छे से, फिर उन्हें यूज़ किया करें। धोने के बाद इन सारी चीज़ों को एक मिक्सी जार के अंदर डाल के मैंने अच्छे से इसका पेस्ट तैयार कर लिया। तो आप देख सकते हो ये जो पेस्ट है मैं इसे एक खाली बॉल के अंदर डाल दूंगी। ये मेरा पूरा एक हफ्ते के लिए चलेगा। आपको इसे दिन में 1 या 2 बार ज़रूर अपने चेहरे पे लगाना है। अगर आपके पास में टाइम है तो आप इसे सुबह और शाम दोनों टाइम लगाइए। टाइम नहीं है इतना तो एक टाइम तो आपको लगाना ही है। और 7 दिन में ही आप देखोगे आपके जो झाइयाँ हैं वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट नज़र आएंगी, लेकिन उनमें थोड़ा सा टाइम आपको लग जाएगा ठीक होने में। लेकिन जो एक्ने हैं, पिंपल के निशान हैं, वो आपके बहुत ही जल्दी से साफ़ हो जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको लेके अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लेना है। और मैं कुछ बोल भी रही हूँ अपने बेटे से, तो लगा लेना है। इस तरीके से आपको इसकी एक लेयर लगानी है। तो देखिए ये एक ऐसा पैक है जो पानी की तरह आपको अपने चेहरे पे दिखाई देगा, मतलब जेल टाइप में ये लगेगा।
और जब ये ड्राई हो जाएगा ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने कोई पैक अपने चेहरे पे लगाया हुआ है। बस आपको अपनी स्किन हरी हरी सी थोड़ी दिखाई देगी, क्योंकि ये ग्रीन कलर की ही सारी चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं। तो देखिए ये एकदम नेचुरल है, जिसमें कोई भी केमिकल, कोई भी मिलावट नहीं है। उसके साथ में इसमें आपका बिल्कुल भी खर्चा नहीं होगा। ये तो आप जानते हो, aloevera आपको अपने घर में मिल जाएगा, नीम का पेड़ भी आपको अपने घर में मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो आसपास मिल जाएगा, और तुलसी का पौधा तो आपके घर में ज़रूर होगा। तो क्योंकि तुलसी माँ के तो हम लोग पूजा करते हैं, पानी डालते हैं, जल चढ़ाते हैं मतलब, तो इसलिए। और ये तीनों ही चीज़ों का, जैसे कि नीम का पेड़, तुलसी का पौधा, aloevera, इन मतलब इन पौधों का और इस पेड़ का घर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आपको आगे देखने को मिलेगा। फ़िलहाल तो मैं आपको पैक बनाना बता रही हूँ। तो देखिए इससे आप लगाइए। पहले तो आपको क्या करना है, एक लेयर लगानी है अपने पूरे चेहरे पे और गर्दन पे। जिस एरिया पे आपको लगे कि एक्ने की प्रॉब्लम ज़्यादा है, दानों की प्रॉब्लम ज़्यादा है, झाइयों की प्रॉब्लम ज़्यादा है, उस जगह पे आप इसकी एक मोटी सी लेयर लगाइए, ठीक है। जब लगे एक लेयर आपकी हल्की सी ड्राई हो चुकी है तो दोबारा से आप उसी के ऊपर एक बार और लगा लीजिए। लगाने के बाद अब आप इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो मेरा ना गला भी थोड़ा सा भारी हो रखा है, तो मेरी आवाज़ को थोड़ा सा इग्नोर करना, आपको भारी सुनाई दे सकती है। 10 मिनट लगाने के बाद, इसे छोड़ने के बाद अब आपको लेनी है aloevera की एक लीफ। जो आपने aloevera इस पैक को बनाने के लिए यूज़ किया था ना, उसमें से ही आपको इसका एक पीस रख लेना है, जो अभी यहाँ पे मसाज करने के आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो इसे लेने के बाद अब आपको अपने पूरे चेहरे की करनी है मसाज। देखिए aloevera एक ऐसा प्लांट है, अगर आप इसे रोज़ाना अपने चेहरे पे लगाते हो तो इसी से भी आप अपनी झाइयों को काफ़ी हद तक ठीक कर सकते हो, झुर्रियों को कंट्रोल कर सकते हो, अपनी डल स्किन से छुटकारा पा सकते हो, और चेहरा बहुत ज़्यादा रूखा सूखा फटा हो गया है तो उससे भी आप बहुत ही आसान तरीके से छुटकारा पा सकते हो। ये प्लांट आपके घर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए इसे मैंने अपने पूरे चेहरे पे, गर्दन पे अच्छे से इसे मसाज दूंगी। और अगर आपकी स्किन को मतलब aloevera सूट नहीं करता है, वैसे तो aloevera all type skin के लिए होता है, लेकिन फिर भी कई लोगों की स्किन इससे और ज़्यादा मतलब उन्हें लगता है कि मेरी स्किन पहले से ज़्यादा काली हो गई है, सूट नहीं करता, या फिर उनको दाने निकल जाते हैं, ऐसी प्रॉब्लम होती है। क्योंकि मुझे भी कई बार ऐसा हो जाता है, लेकिन aloevera से नहीं होता है, क्योंकि aloevera तो मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा सूट करता है, ठीक है। तो इसलिए aloevera मैं अपनी स्किन पे बहुत ज़्यादा लगाती हूँ। और मसाज आपको हल्के हल्के हाथों से करनी है, अच्छे से करनी है। मसाज के लिए आपको पूरा पाँच मिनट का टाइम देना है। जब पाँच मिनट के लिए आप ये मसाज करोगे ना तो आप देखोगे खुद हैरान हो जाओगे। आ, दो से तीन दिन के अंदर ही आपको दिखाई देगा, मतलब दो से तीन बार यूज़ करने के बाद ही आपको इसका जो रिजल्ट है वो दिखाई देगा और आपको लगेगा कि मेरी स्किन तो काफ़ी ज़्यादा साफ़ सुथरी हो चुकी है।
तो बिल्कुल भी आप इसे स्किप ना करें। जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ उसी तरीके से पैक को लगाएं, उसी तरीके से ये वाली मसाज करें और चेहरा आपका एकदम क्लीन हो जाएगा, शीशे की तरह चमकने लगेगा। लेकिन इन सब के साथ में अच्छी डाइट का लेना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप प्रॉपर तरीके से अच्छी डाइट लेते हो, हरी सब्जियां ज़्यादा लेते हो, पानी खूब ज़्यादा पीते हो, तो आप देखोगे आपकी जो स्किन है ना एकदम नेचुरल तरीके से ग्लो करेगी। आपको ये मसाज तब तक करनी है जब तक जो आपका aloevera की जो आपने एक टुकड़ा लिया है ना, इसका जो पल्प है पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक आपको इसे अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से रगड़ना है। अगर aloevera आपको सूट नहीं करता तो इसकी जगह आप टमाटर भी ले सकते हो। टमाटर की स्लाइस ले लीजिए और टमाटर आप इसमें डाल दीजिए जो मैंने aloevera यहाँ पे यूज़ किया है। पाँच मिनट मसाज करने के बाद अब आपको अपने चेहरे को कर लेना है अच्छे से साफ। तो यहाँ पे मैंने एक कॉटन का हैंकी लिया है और गीला करके अपने पूरे चेहरे को कर लिया अच्छे से क्लीन। देखिए जब से मैं फरीदाबाद में शिफ्ट हुई ना तो मेरी भी हल्की हल्की ना झाइयाँ आना स्टार्ट हो गई थी, पता नहीं पानी की वजह से होता, कहते हैं ना कि हवा पानी चेंज हो जाता तो उसकी वजह से। तो लेकिन अब मैंने उन्हें काफ़ी हद तक लाइट कर लिया है, बहुत ज़्यादा लाइट हो गई अब तो इस समझ लीजिए दिखाई भी नहीं देती।
Neemkipattiyan हैं आपके चेहरे की, आपकी स्किन की काया पलट कर सकती हैं अगर आपको इन्हें लगाने का सही तरीका पता हो तो। कि आप जानते हो जितने भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं सब में नीम का यूज किया जाता है कि जिस आंगन में नीम का पेड़ होता है उस घर से बीमारियां कोसों दूर रहती हैं, क्योंकि नीम के अंदर एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं और इसी के कारण हर ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इसका यूज होता है। इसका पाउडर और इसका तेल जरूर डाला जाता है क्योंकि ये हमारी स्किन की बहुत सारी ऐसी समस्याएं जिनसे हमें दूर रखता है। अपने चेहरे पे लगाना है जिससे आपके एक्ने, pimples, दाने, घमौरियां, डल स्किन, उससे फटाफट से आपको छुटकारा मिल जाएगा।
तो ये तो बात हो गई पैक लगाने की। तो पैक के साथ साथ मैं एक काम और करती हूँ। ये है मेरे पास Neemkipattiyan जिनको मैंने साफ धो के पैक भी बनाया था और उसके साथ में मैंने कुछ पत्तियाँ फ्रिज में रखी हुई थी खाने के लिए। तो मैं क्या करती हूँ, इन्हें रोज़ाना खाली पेट सुबह कम से कम आठ से दस पत्तियाँ खाती हूँ। और शुरू शुरू में मतलब ये कड़वी लगती हैं, लेकिन जब आपको आदत पड़ जाएगी ना तो ये आपको कड़वी नहीं लगेंगी, मतलब इतनी ज़्यादा कड़वी नहीं लगेंगी कि आपको खाने में कुछ प्रॉब्लम हो। अगर आपको ध्यान है, जब मैं यहाँ पे फरीदाबाद में शिफ्ट हुई थी तो उस समय पे आप लोग मुझे कमेंट्स करते थे कि दीदी अभी जब से आप यहाँ पे आए हो ना आपकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा डल लगने लगी है, हमें ऐसा लगता है कि आप अपनी स्किन पे ध्यान नहीं दे पा रहे। तो उसका रीज़न ये था कि यहाँ पर आने के बाद हवा पानी सब कुछ चेंज हो गया था, तो उसकी वजह से मेरी स्किन पे भी ये प्रॉब्लम होने लगी थी। लेकिन अब मैंने उन्हें काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है। अब आप मेरा चेहरा देख सकते हो एकदम साफ़ सुथरा हो चुका है, तो आपका भी हो जाएगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को like करके जाना। अब मैं आपसे मिलती हूँ कल नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ। Bye bye, take care, love you.